Hello everyone, Geo Concepts नामक इस चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम MollweideProjection को जानने और समझने का प्रयास करेंगे, साथ ही साथ इसकी रचना विधि को डिजिटल माध्यम से प्रदर्शित भी किया जाएगा। मोलवीड प्रक्षेप एक समक्षेत्र प्रक्षेप है, अर्थात इस पर यदि किसी क्षेत्र को या देश को प्रदर्शित किया जाता है तो उसका क्षेत्रफल इस पर और ग्लोब पर एक समान रहता है। इस प्रक्षेप की मुख्य विशेषता ये है कि इस पर संपूर्ण पृथ्वी के सभी देशों को एक साथ प्रदर्शित करके दिखाया जा सकता है। इस प्रक्षेप की उत्पत्ति जर्मनी के गणितज्ञ व खगोल शास्त्री रहे कार्ल ब्रैंडन मोलवीड के द्वारा सन 1805 में की गई थी। इसी कारण से इसे मोलवीड प्रक्षेप के नाम से पुकारा जाता है। सन अठारह सौ सत्तावन में इस प्रक्षेप की पुनर्खोज की गई और उसे पॉपुलराइज करने का काम जैक बेबीनेट ने किया और उन्होंने इस प्रक्षेप को Homolographic Projection का नाम दिया। इसी कारण से इस प्रक्षेप को Babinet Projection के नाम से भी जाना जाता है। आइए एक प्रश्न के माध्यम से मोलवीड प्रक्षेप की रचना विधि को समझने का प्रयास करते हैं। प्रश्न इस प्रकार है: विश्व का वितरण मानचित्र बनाने के लिए एक मोलवीड प्रक्षेप की रचना कीजिए जिसका मापक एक अनुपात दो सौ पचास मिलियन हो तथा अक्षांशीय व देशांतरीय अंतराल 15 डिग्री का होना चाहिए। मोलवीड प्रक्षेप की रचना करने के लिए सबसे पहले हम ग्लोब की त्रिज्या निकालते हैं। ग्लोब की त्रिज्या निकालने के लिए पृथ्वी की वास्तविक त्रिज्या जो कि 640 मिलियन सेंटीमीटर या फिर 250 मिलियन इंच होती है, इसको प्रदर्शक भिन्न से गुणा कर देते हैं और ऐसा करने पर हमारी ग्लोब की त्रिज्या निकल के आई है 2.56 सेंटीमीटर। मोलवीड प्रक्षेप में विभिन्न अक्षांशों की भूमध्य रेखा से जो दूरी होती है उसको एक टेबल की सहायता से या सारणी की सहायता से ज्ञात किया जाता है। यहाँ स्क्रीन पर एक टेबल दिया गया है जिसमें एक साइड में विभिन्न अक्षांश दिए गए हैं और दूसरी तरफ उन अक्षांशों की भूमध्य रेखा से कितनी दूरी होगी उसके लिए एक कुछ संख्याएं दी गई हैं। उन संख्या को जब हम आर से त्रिज्या से गुणा कर देते हैं तो उस अक्षांश की भूमध्य रेखा से दूरी हमें ज्ञात हो जाती है। दिए गए प्रक्षेप में हमें अपना अक्षांशीय अंतराल 15 डिग्री का लेना है। अतः यहाँ स्क्रीन पर दिखाई गई सारणी में से हम 15-15 डिग्री के अंतराल के जो अक्षांश हैं जैसे 15 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree, 75 degree और 90 डिग्री, इन अक्षांशों के गुणांक यहाँ हम लिख लेंगे और उनको अपने ज्ञात की गई ग्लोब की त्रिज्या से गुणा कर देंगे। इस प्रकार हमारे प्रक्षेप पर विभिन्न अक्षांशों की भूमध्य रेखा से दूरी हमें ज्ञात हो जाएगी। उदाहरण के तौर पर हमें यहाँ 15 डिग्री के अक्षांश की भूमध्य रेखा से दूरी ज्ञात करनी है तो उसके लिए यहाँ पर टेबल में जो गुणांक है वो संख्या है 0.290। इस संख्या को हम यहाँ पर लिखेंगे और अपने ज्ञात की गई त्रिज्या से जो कि 2.56 है इससे गुणा कर देंगे और हमारी जो वैल्यू निकल के आई है वो आएगी 0.74 सेंटीमीटर। अतः हमारा 15 डिग्री का जो अक्षांश होगा वो भूमध्य रेखा से 0.74 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित होगा।
इसी प्रकार हम अन्य अक्षांशों की भूमध्य रेखा से दूरी को ज्ञात कर लेंगे। आइए मोलवीड प्रक्षेप की रचना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें पेज के चारों तरफ एक सेंटीमीटर का गैप लेके पेज का बॉर्डर बनाएंगे। इसके उपरांत पेज के बीचों बीच एक लंबी रेखा खींचेंगे जिसका केंद्रीय बिंदु O होगा। इसके उपरांत विभिन्न अक्षांशों की भूमध्य रेखा से जो दूरी हमने ज्ञात की है उनमें से 90 डिग्री अक्षांश रेखा की भूमध्य रेखा से जो दूरी है उसको यहाँ पर नोट करेंगे। इस केस में यहाँ पे ये दूरी है तीन दशमलव छः दो सेंटीमीटर। अब इस सीधी रेखा पर बिंदु O के दोनों ओर तीन दशमलव छः दो सेंटीमीटर के दो दो निशान लगाएंगे। अब बिंदु O को केंद्र मानकर तीन दशमलव छः दो सेंटीमीटर की त्रिज्या लेंगे और एक वृत्त का निर्माण करेंगे। अब इस वृत्त पर एक लंबवत व्यास खींचेंगे एन एस। इसके उपरांत बिंदु सी एन डी एस को एक दीर्घवृत्ताकार रेखा से पेंसिल की सहायता से फ्री हैंडली उसको जोड़ने का प्रयास करेंगे, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाया गया है। अब केंद्रीय मध्याह्न रेखा जो कि एन एस है, इस पर भूमध्य रेखा से अर्थात रेखा सी डी से विभिन्न अक्षांशों की दूरी उसको चिन्हित करेंगे। इसके लिए विभिन्न अक्षांशों की जो हमने भूमध्य रेखा से दूरी ज्ञात की थी टेबल में, उस टेबल पर ये दूरियां दी गई हैं, यहाँ स्क्रीन पर भी दिखाई गई हैं। इन दूरियों को आप भूमध्य रेखा से अर्थात केंद्रीय बिंदु जो ओ है वहाँ से मापेंगे। उदाहरण के तौर पर यदि 15 डिग्री के अक्षांश की वैल्यू को यहाँ पर चिन्हित करना है तो उसके लिए हम जीरो दशमलव सात चार सेंटीमीटर का प्रकार खोलेंगे और बिंदु केंद्र का जो बिंदु है ओ, वहाँ से प्रकार को दोनों तरफ उत्तर की तरफ और दक्षिण की तरफ दो निशान लगा देंगे और दोनों ही निशान दक्षिणी गोलार्ध और उत्तरी गोलार्ध पर भूमध्य रेखा से 15 डिग्री का जो अक्षांश है उसकी दूरी को दर्शाएंगे। इसी प्रकार हम अन्य अक्षांशों की दूरी को भी चिन्हित करेंगे। अब रेखा सी डी के समांतर रेखाएं खींचेंगे जो कि विभिन्न अक्षांशों की भूमध्य रेखा से जो दूरी है उसको चिन्हित करने वाले चिन्हों से होकर गुजरेंगे, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाया गया है। ये सभी रेखाएं एक दूसरे के समानांतर होंगी। इस प्रकार हमारे प्रक्षेप पर सभी अक्षांश रेखाएं दर्शा दी गई हैं। इसके उपरांत हम देशांतर रेखाओं को चिन्हित करेंगे। इसके लिए हमें प्रत्येक अक्षांश रेखा को 24 बराबर भागों में बांटना है, क्योंकि प्रत्येक अक्षांश रेखा पर एक एक डिग्री के अंतराल पर हम 360 देशांतर रेखाओं को दर्शा सकते हैं। अब क्योंकि प्रश्न में हमें 15 डिग्री का अंतराल रखने के लिए कहा गया है, अतः 360 को जब 15 से भाग करेंगे तो शेषफल 24 आता है। इसीलिए हम प्रत्येक अक्षांश रेखा को 24 बराबर बराबर भागों में बांटेंगे, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाया गया है। अब रेखा एन एस के दोनों ओर पहले पहले जो रेड कलर के निशान हैं उनको पेंसिल की सहायता से हाथ से जोड़ते हुए मिलाते हुए एक सीधा रेखा खींचेंगे, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाया गया है।
इसके बाद रेखा एन एस के दोनों ओर दूसरे स्थान पर जो चिन्ह लगाए गए हैं उन दूसरे स्थान के सभी चिन्हों को मिलाते हुए पेंसिल की सहायता से एक और रेखा खींचेंगे, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाया गया है। इस प्रकार से हम सभी अक्षांशों पर जो निशान लगाए गए हैं उनको एक क्रमगत ढंग से उसको मिलाते हुए विभिन्न दीर्घवृत्तों का निर्माण करेंगे, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाया गया है। इस प्रकार बनाए गए ये दीर्घवृत्त हमारे प्रक्षेप पर देशांतर रेखाओं को प्रदर्शित करेंगे। यहाँ देशांतर निर्माण की प्रक्रिया को एक बार पुनः दोहरा कर दिखाया गया है ताकि आप इसको आसानी से समझ सकें। अब इस प्रक्षेप की जो भूमध्य रेखा है उस पर विभिन्न देशांतरों के कोणीय मान को डिग्री में लिख देंगे, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाया गया है। इसी प्रकार से विभिन्न अक्षांशों के कोणीय मान वहाँ पर लिख दिए जाएंगे। इसके उपरांत प्रक्षेप के आधार में प्रक्षेप का मापक अर्थात आर एफ एक अनुपात दो सौ पचास मिलियन लिख दिया जाएगा और इसके शीर्ष भाग में इस प्रक्षेप का नाम जो कि MollweideProjection है वो लिख दिया जाएगा। इस प्रकार हमारा प्रक्षेप बनकर तैयार हुआ। मोलवीड प्रक्षेप के लक्षणों की बात करें तो इसमें अक्षांश रेखाएं, सभी अक्षांश रेखाएं सीधी सरल रेखा के रूप में होती हैं और भूमध्य रेखा के समानांतर होती हैं। इनके बीच की जो दूरी है वो भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर कम होती जाती है, उनका गैप जो है कम होता जाता है। मोलवीड प्रक्षेप पर देशांतर रेखाओं की बात करें तो इसमें केंद्रीय मध्याह्न रेखा एकमात्र ऐसा देशांतर है जो सीधी और सरल रेखा के रूप में है और जिसकी लंबाई भूमध्य रेखा से आधी है, और यही एकमात्र देशांतर ऐसा है जो सभी अक्षांशों को समकोण पर काटता है। अन्य देशांतर रेखाओं की बात करें तो उसमें 90 डिग्री का पूर्वी और पश्चिमी देशांतर एक ही वृत्त के दो हिस्से हैं, जबकि शेष सभी देशांतर रेखाएं दीर्घ वृत्त के रूप में इस प्रक्षेप पर दिखाई जाती हैं। और दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी की बात करें तो अलग-अलग अक्षांशों पर दो देशांतर रेखाओं की दूरी भिन्न-भिन्न होती है, लेकिन किसी एक अक्षांश पर किन्हीं भी दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी समान रहती है। मोलवीड प्रक्षेप के गुणों की बात करें तो यह एक समक्षेत्र प्रक्षेप है, अर्थात Homolographic Projection इसे कहते हैं। इसका तात्पर्य यह है कि इस पर जो क्षेत्र या देश दर्शाए जाते हैं उनका क्षेत्रफल वही रहता है जो ग्लोब पर होता है। इस प्रक्षेप के अक्षांश और देशांतर रेखाओं पर जो मापनी है उसकी बात करें तो भूमध्य रेखा इस प्रक्षेप पर अपनी वास्तविक लंबाई से छोटी दर्शाई जाती है, दिखाई जाती है, और पंद्रह पैंतालीस डिग्री का जो अक्षांश है वहाँ तक मापनी घटी हुई होती है और 45 डिग्री से ध्रुव की ओर मापनी बढ़ती हुई दिखाई देती है, बढ़ी हुई होती है। इसी प्रकार से केंद्रीय मध्याह्न की जो देशांतर रेखा है उस पर मापनी घटी हुई होती है और उससे दूर जाने पर विभिन्न देशांतरों पर मापनी बढ़ती जाती है और सीमावर्ती क्षेत्रों तक जाएं तो वहाँ मापनी बहुत अधिक बढ़ जाती है, बहुत अधिक उसमें विकृति आ जाती है। मोलवीड प्रक्षेप के दोषों की बात करें तो यह प्रक्षेप न तो यथा आकृतिक प्रक्षेप है और न ही इस पर दिशाओं को शुद्ध रूप से दिखाया जा सकता है। मोलवीड प्रक्षेप के उपयोगिता की बात करें तो एटलस में दिखाए जाने वाले संसार के वितरण मानचित्र को इस प्रक्षेप पर बहुत अधिक प्रदर्शित किया जाता था, लेकिन सीमावर्ती क्षेत्रों में मापनी बहुत अधिक विकृत होने के कारण अब इस प्रक्षेप का उपयोग न करके इसके स्थान पर इंटरप्टेड या विच्छिन्न मोलवीड प्रक्षेप का उपयोग अधिक होता है।